आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ chicken curry और पुलाव की ComboRecipe. बहुत ही टेस्टी chicken curry बनाएंगे। इसमें हमें ग्राइंडर वगैरह की ज़रूरत नहीं है, एक ही बर्तन में और बहुत ही आसान तरीके से। और यकीन मानिए ये chicken curry आपको रेस्टोरेंट और ढाबे से ज़्यादा पसंद आएगा। साथ में ही मैंने एक पुलाव की रेसिपी दिखाई है जिसे बनाने में सिर्फ दो मिनट लगेंगे और ये पुलाव इस chicken curry के साथ एकदम परफेक्ट जाता है।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। तो उसके लिए एक बर्तन में चार चम्मच खट्टी दही ले लें और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच Garam masala powder, एक छोटा चम्मच नमक और इसके साथ ही एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिला दे दही में। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी हम इसमें डाल देंगे चिकन। तो 600 ग्राम चिकन को वॉश करके रखा है मैंने। चिकन के पीसेस दही में डाल दें और इसके बाद हम दही से इसे अच्छे से कोट कर देंगे। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिला दें और जैसे ही ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी हम इसे ढक के 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। आप चाहिए तो मैरिनेशन एक घंटे के लिए भी कर सकते हैं। अब हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए एक बोल में एक बड़ा चम्मच जीरा पाउडर, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर जीरा पाउडर से ज़्यादा इस्तेमाल करें। डेढ़ से दो बड़े चम्मच आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल दें। मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर हम इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच आप इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल दें। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद सारे मसालों को अच्छे से मिला दें। कोई भी सब्ज़ी बनाते वक्त अगर आप मसालों को पहले पानी में भिगो देंगे और उसके बाद उसमें डालेंगे तो सब्ज़ी का कलर भी अच्छा आएगा और सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे जितनी पानी की ज़रूरत है उस हिसाब से पानी डाल के और इसे ऐसे मिक्स करके रख दें। तो चिकन को हमने मैरिनेट करके रखा है, मसाला रेडी करके रखा है। अब हम यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए प्याज को ऐसे लंबाई में काट ले, दो टमाटर और यहाँ पे 25 ग्राम लहसुन अदरक लिया है। लहसुन अदरक की क्वांटिटी आप चाहिए तो कम कर लें। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ना कि लहसुन अदरक को क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पे लहसुन अदरक को दो पार्ट में क्रश करेंगे। पहले थोड़ा सा लहसुन डाल दें और उसे हल्का सा क्रश कर ले। ये हम तेल में डालेंगे, इससे चिकन का फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हल्का सा इसे क्रश करके ऐसे निकाल दें, ये देखिए। और इसके बाद इसमें बाकी के अदरक और लहसुन डाल देंगे। यहाँ पे मैंने पूरा लहसुन अदरक नहीं डाला है क्योंकि मैं लहसुन अदरक थोड़ा कम खाती हूँ, लेकिन अगर आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए तो आप लहसुन अदरक का इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इन दोनों को क्रश कर लिया है। तो ये देखिए, ये मैंने निकाल दिया। तो मैंने जितना लहसुन अदरक दिखाया था उसमें इतनी ही क्वांटिटी इस्तेमाल की है, ये मैं इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा मसालेदार बनाना है तो आप पूरा लहसुन अदरक इस्तेमाल करें। अब हम एक कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप सरसों का तेल। सरसों के तेल में चिकन या छोले जो है वो ज़्यादा अच्छे बनते हैं, लेकिन अगर आप नहीं खाते हैं तो आप नॉर्मल तेल इस्तेमाल करें। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने दें। जैसे ही तेल से धुआं निकलने लगे आप इसमें एक बड़ी इलायची, दालचीनी और एक तेज़पत्ता डाल दें। इसके बाद हम इसमें जीरा डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच जीरा डाल दें और जीरा जैसे ही थोड़ा पक जाए आप इसमें क्रश किया हुआ लहसुन डाल दें। ध्यान रखें अभी मैंने लहसुन अदरक दोनों नहीं डाला है, सिर्फ लहसुन डाला है जो हमने पहले क्रश किया था। इसके बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। तो लहसुन का फ्लेवर जो है वो तेल में आ जाएगा ना, उसके बाद प्याज डालना है आपको।
अब हम क्या करेंगे कि प्याज को कम से कम आठ से दस मिनट पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे, या फिर इसे तब तक पकाएं जब तक कि प्याज अच्छे से गल नहीं जाए। ध्यान रहे कि इसमें हम प्याज का पेस्ट नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं। प्याज का पेस्ट इस्तेमाल करने से जो मसाला होता है वो थोड़ा सा कभी-कभी कड़वा हो जाता है, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि Chicken Curry को आप ऐसे बनाएं और ऐसे बनाने में ब्लेंडर की भी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे प्याज का कलर हमारा चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे ये अदरक और लहसुन। तो यहाँ पे आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको ये फ्रेश वाला नहीं इस्तेमाल करना है तो। इसे थोड़ा सा भून लिया मैंने। अब हम इसमें डाल देंगे ये टमाटर। तो ध्यान रहे कि पहले हमने प्याज को भुना, फिर लहसुन अदरक और फिर टमाटर, सारी चीज़ें एक साथ नहीं डालें। थोड़ा सा नमक डाल दिया मैंने ताकि टमाटर जो है वो जल्दी गल जाए। अब हम इसे ढक देंगे और कम से कम आठ से दस मिनट और पकाएंगे जब तक कि प्याज टमाटर अच्छे से गल नहीं जाते हैं। तो यहाँ पे इसे मिक्स किया मैंने। ये देखिए प्याज टमाटर जो है वो अभी तक गला नहीं है, तो इसे थोड़ी देर और पकाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्याज टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे मसाला। तो मसाला कौन सा डालना है, जो हमने पेस्ट बना के रखा है। ये देखिए अच्छे से मिला दें और इसके बाद इसमें डाल दें। पुराने समय में पाउडर मसाला इस्तेमाल नहीं होता था, सिलबट्टे पे पीस के मसाला इस्तेमाल होता था। उसी प्रोसेस से हम इसे बनाएंगे, लेकिन रेडीमेड मसाले से। अब हम इसे ढक देंगे और धीमी आंच पे सात से आठ मिनट पकाएंगे। सात से आठ मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएं, मिला दें इसे। जैसे ही मसालों के किनारे से तेल आपको दिखने लगे, मतलब मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चिकन। तो यहाँ पे ये जो चिकन है वो दही के साथ ही आप इसमें डाल दें। चिकन डालने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। तो ध्यान रहे कि हमने मैरिनेशन में भी नमक डाला था, तो नमक हिसाब से डालें। अब हम गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे पहले इसे दो मिनट के लिए ऐसे भून लें और उसके बाद पैन को कवर करके धीमी आंच पे पकने दें। जैसे ही पैन को कवर करेंगे इसमें से पानी रिलीज़ होगा। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम कर दिया है और इसे पकने दें। सात से आठ मिनट बाद पैन का ढक्कन हटाएं और इसे हम एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मसाला और जो चिकन है वो साथ में मिलके ऐसे खुद ही ग्रेवी रिलीज़ करेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि टमाटर प्याज जो है वो और भी गलेंगे और चिकन से भी थोड़ा मॉइस्चर निकलता है। तो अब हम इसे ढक के धीमी आंच पे पंद्रह से बीस मिनट पकाएंगे। बस ध्यान रहे कि बीच बीच में आपको इसे मिक्स करते रहना है ताकि ये नीचे से जले नहीं। अब मैं आपको एक देसी तरीका बताती हूँ। हमारे यहाँ जब चिकन बनता है ना, तो चिकन बनाते वक्त उसमें ऐसे खड़े लहसुन डाल दिए जाते हैं और जब चिकन बन जाती है तो चिकन के जैसे इसे स्क्वीज़ करके खाया जाता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, लेकिन ये वाला जो लहसुन वाला प्रोसेस है ना, ये आप सर्दियों में ट्राई करें क्योंकि लहसुन गर्म होता है तो वो पेट में थोड़ा सा गर्म करेगा। तो यहाँ पर मैंने इसे ढक दिया है और ढक के पाँच मिनट और पकाया। जैसे ही चिकन सेवेंटी टू एटी परसेंट पक जाएगा उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। अगर आपको ड्राई चिकन खाना है तो आप इसे ऐसे ही पका लें, पानी नहीं डालें। लेकिन अगर आपको ग्रेवी वाली खानी है तो आप इसमें एक ग्लास गर्म पानी डाल दें। गर्म पानी का इस्तेमाल करने से Chicken Curry का जो कलर है वो भी अच्छा आएगा और ग्रेवी का टेक्सचर अच्छा आएगा। तो अब हम इसे ढक देंगे और जब तक चिकन अच्छे से पक नहीं जाए तब तक आप इसे ऐसे धीमी आंच पे पकाएं। बीच बीच में आप इसे मिक्स करते रहें।
और चिकन को ना आप एक बार चेक कर ले। तो अगर आप बॉयलर चिकन इस्तेमाल करें तो जल्दी पक जाता है और अगर देसी इस्तेमाल करें तो उसे समय लगेगा। तो यहाँ पे ये एक छोटा चम्मच Garam masala powder लास्ट में डाल दें और Garam masala डालने के बाद इसे ढक के दो मिनट और पकाएँगे। किसी भी चीज़ में अगर आप Garam masala लास्ट में इस्तेमाल करेंगे तो सब्ज़ी से बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो यहाँ पे हमारा Chicken Curry जो है वो बहुत ही टेम्पटिंग दिख रहा है। ये देखिए, गर्म पानी डालने से मैंने आपको बताया ना कि इसके ऊपर का जो टेक्सचर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। जब आप इसे सर्व करेंगे तो बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग दिखेगा। तो गैस ऑफ करने से पहले आप चिकन को चेक कर लें कि वो पकाए कि नहीं। अगर नहीं पकाए तो थोड़ा सा और पकाएँ और पक गया तो गैस को बंद कर दें। तो यहाँ पे ये वाला जो पार्ट है ना वो थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि एक मिनट और पकाएंगे तो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए, तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ कि इसे ढक देती हूँ और एक मिनट और पकाती हूँ धीमी आंच पे। ग्रेवी का टेक्सचर आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा पतली ग्रेवी चाहिए तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें, लेकिन ध्यान रहे उसके साथ नमक भी डालें। लेकिन यहाँ पे ये जो करी है वो एकदम परफेक्ट दिख रही है, क्योंकि जैसे ही आप गैस बंद करेंगे ना, ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ा होगा। तो एकदम परफेक्ट टेक्सचर है राइस पुलाव या फिर रोटी के साथ खाने के लिए। अब हम लास्ट में गैस बंद करने से पहले इसमें एक से दो चम्मच घी डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन घी इसमें optional है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। पैन को कवर कर दिया मैंने और आठ से दस सेकंड के लिए पका लिया। तो घी डालने से ऊपर का जो कलर है वो और भी ज़्यादा रिच हो जाएगा और एक अलग सा फ्लेवर आता है, मतलब वो फ्लेवर मैं आपको बता नहीं सकती, आप इसे ज़रूर ट्राई करें घी के साथ। तो यहाँ पे चिकन जो है वो अच्छे से पक गया है। यहाँ पे मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देख सकते हैं आप। तब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद आप इसे दो से तीन मिनट ढक के छोड़ दें, उससे ग्रेवी जो है वो थोड़ी थिक हो जाएगी। तो यहाँ पे गैस को बंद किया मैंने और ये हमारा Chicken Curry जो है वो बन के तैयार है। आप देख सकते हैं कलर और जो ग्रेवी है वो एकदम परफेक्ट बनी है। तब हम चलते हैं पुलाव बनाने के प्रोसेस में, लेकिन मैं आपको एक बार दिखा दूँ कि इसका जो टेक्सचर है वो कैसा है। तो ये हमारा सुपर टेस्टी और अमेजिंग Chicken Curry बनके तैयार है, जिसमें हमने ग्राइंडर वगैरह नहीं इस्तेमाल किया है, कम मेहनत की है और एक ही बर्तन में बनाया है। तो अब हमने Chicken Curry बना ली है, इसे अलग रख देते हैं और अब हम पुलाव बना लेते हैं। तो उसके लिए एक पैन में घी या तेल गरम करें, जो भी आपको पसंद है। उसमें एक बड़ी इलायची, तेज़पत्ता और जीरा डाल देंगे हम और इन तीनों को थोड़ा सा पका लें। इसके बाद हम इसमें सब्जियां डालेंगे। तो मैं यहाँ पे शिमला मिर्च, प्याज, गाजर, मटर और नींबू का इस्तेमाल कर रही हूँ पुलाव बनाने के लिए। आप चाहिए तो अपने पसंद की सब्जियाँ इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ये प्याज डाला मैंने। प्याज को हम आठ से दस सेकंड के लिए भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। जैसे ही प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा हम इसमें बाकी की सब्जियाँ एक साथ डाल देंगे। बस नींबू का इस्तेमाल हमें लास्ट में करना है, नींबू पहले नहीं डालें और नींबू इसमें optional है। सब्जियों को हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। आप इसमें चाहिए तो ऊपर से एक चम्मच घी डाल दें, उससे पुलाव और भी ज़्यादा अच्छा बनेगा। मिला दें इसे और बस एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लें।
सब्जियों का जो क्रंच है ना वो बना रहना चाहिए, ज़्यादा ओवर कुक नहीं करें। इसके बाद हम इसमें उबले हुए चावल डाल देंगे। तो चावल को मैंने पहले पानी में उबाल लिया है और उसके बाद पंखे के नीचे रख दिया था ताकि ये अलग अलग हो जाए। तो यहाँ पे ये चावल डाल दिया मैंने, नमक डाल दिया स्वाद के अनुसार और इसमें कुछ भी नहीं डालना है। इसमें कोई मसाला वगैरह नहीं इस्तेमाल करना है। अगर आपको मिर्ची पसंद है तो आप इसमें मिर्ची ऐड कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं डाला है क्योंकि चिकन हमारा पहले ही स्पाइसी है। तो यहाँ पे लास्ट में गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई कर दें और हाई फ्लेम पे इसे टॉस करें ताकि राइस जो है वो थोड़े क्रिस्पी हो जाए तो खाने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो ये हमारा सिंपल और दो मिनट में बनने वाला पुलाव जो है वो बन के तैयार है। आप चाहिए तो नॉर्मल राइस मतलब प्लेन वाली राइस भी चिकन के साथ सर्व कर सकते हैं, लेकिन पुलाव और chicken curry का कॉम्बिनेशन बहुत ही अमेजिंग होता है। तो chicken curry हमने पहले से बना के रखा है। अब हम लास्ट में इसमें ये नींबू डाल देंगे। नींबू का इस्तेमाल एकदम लास्ट में करें, मतलब नींबू डालने के बाद राइस को ऐसे मिक्स करें और गैस को बंद कर दें। नींबू डालने के बाद इसे पकाए नहीं और नींबू इसमें optional है, ये भी मैंने आपको बता दिया। तो ये हमारा बहुत ही कलरफुल और बहुत ही टेस्टी पुलाव बन के तैयार है। तो यहाँ पे हमने ये chicken curry बनाया और ये मज़ेदार पुलाव, इसके साथ हम ये सैलड सर्व करेंगे। तो ये देखिए, है ना, देख के बहुत बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। तो आप इस कॉम्बिनेशन को ज़रूर ट्राई करें। और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये जो chicken curry है वो थोड़ी सी ठंडी होने के बाद इसकी जो ग्रेवी है उसकी कंसिस्टेंसी कैसी है, है ना, एकदम परफेक्ट। तो बिना मसाला पीसे एकदम इजी तरीके से आप इस chicken curry को बना सकते हैं। ये देखिए, अगर आप चिकन में दही या घी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो दोनों को स्किप कर सकते हैं। दही की जगह आप बस बाकी मसालों के साथ चिकन को मैरिनेट करें और पुलाव में या फिर चिकन में लास्ट में घी ना इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे ये राइस दिखा देती हूँ आपको, ये भी एकदम परफेक्ट दानेदार है। तो दो मिनट में बनने वाली ये पुलाव है जिसे बनाना बहुत आसान है। तो सर्व करते वक्त आप इसे ऐसे सर्व करें तो दिखने में भी अच्छा लगेगा, एकदम रेस्टोरेंट में जैसे कॉम्बो होता है ना वैसे दिखेगा ये। तो ये हमारा मज़ेदार पुलाव और उसके साथ ये सुपर टेस्टी और मसालेदार chicken curry जो है वो बनके तैयार है। यकीन मानिए रेस्टोरेंट या ढाबे से अच्छी chicken curry की रेसिपी है ये। तो लास्ट में ये सैलड रख देती हूँ मैं। तो आप इस सुपर टेस्टी कॉम्बो की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।